प्रिय विद्यार्थियों, मैं गुरमीत सिंह, एसोसिएट प्रोफेसर, हिंदी विभाग, राजकीय महाविद्यालय बूंदी। आज के मेरे ई व्याख्यान का विषय बीए प्रथम वर्ष हिंदी साहित्य, द्वितीय प्रश्न पत्र के अंतर्गत पाठ्यपुस्तक कहानी संकलन से संबंधित है। आज हम कहानी कला के प्रमुख तत्व अथवा कहानी का रचना विधान किस प्रकार होता है, उस पर चर्चा करेंगे। जैसा कि आपको विदित है, गद्य की प्रमुख विधाओं में कहानी एक महत्वपूर्ण साहित्यिक विधा है, जिसमें वास्तविक जीवन के यथार्थ तथा मानव के अंतर्मन की जटिल चेतना का विश्लेषण होता है। कथा समीक्षकों ने कहानी के मूल्यांकन के लिए उन प्रमुख आधारों को खोजा है, जिन पर कहानी का रचना विधान खड़ा होता है। इन्हीं आधारों को कहानी के तत्व के नाम से अभिहित किया गया है। शास्त्रीय समीक्षा समीक्षा द्वारा निर्धारित कहानी के प्रमुख तत्व ये माने गए हैं। पहला कथानक, दूसरा पात्र या चरित्र चित्रण, तीसरा संवाद या कथोपकथन, चौथा देशकाल एवं वातावरण, पांचवा भाषा शैली, छठा व अंतिम उद्देश्य। सबसे पहले हम इसके प्रथम तत्व पर चर्चा करेंगे। पहला तत्व होता है कथा वस्तु या कथानक। वह घटना या कथा जिस पर कहानी का ढांचा निर्मित होता है, कथा वस्तु कहलाती है। कथा वस्तु का चयन कहानीकार मानव जीवन के किसी भी पक्ष से कर सकता है। वह मानव जीवन से कथानक का चयन कर उसे कल्पना एवं मर्मस्पर्शी अनुभूतियों से सजाता है।
प्रमुख घटनाओं को अनेक घटनाओं से जोड़ता है। वह कथानक को संभाव्य और रोचक बनाते हुए अपनी मौलिक दृष्टि प्रदान करता है तथा सारे कथानक को ऐसा व्यवस्थित एवं सुगठित रूप देता है कि वह पाठकों को रोचक और कौतूहलवर्धक लगता है। विकास क्रम की दृष्टि से यदि हम देखें तो कथानक के चार विकास सोपान माने गए हैं। पहला आरंभ, दूसरा विकास, तीसरा चरम सीमा तथा चौथा अंत। कहानी का आरंभ अत्यंत आकर्षक होना चाहिए। विकास सोपान में कहानीकार कहानी की मुख्य समस्या या मुख्य घटना का रूप स्पष्ट करता हुआ संघर्ष की उत्पत्ति करता है। चरम सीमा वह सोपान है जहाँ कहानी की संवेदना पाठक को प्रेषित हो जाती है और पाठक कहानी की समस्या से अभिभूत हो जाता है। अंत में कहानी से प्रेषित होने वाला परिणाम निहित होता है। कहानी का दूसरा तत्व है पात्र या चरित्र चित्रण। घटनाओं का कोई स्वतंत्र महत्व नहीं होता, उनका महत्व केवल पात्रों के मनोभावों को व्यक्त करने की दृष्टि से ही है। यह कथन था मुंशी प्रेमचंद का, जो उन्होंने कहानी के संबंध में कहा था, जिसका अर्थ यह हुआ कि कहानी में वे पात्र प्रमुख होते हैं जिनके इर्द गिर्द कथा वस्तु घूमती है। इसलिए पात्रों के चयन में कहानीकारों को सावधानी बरतनी पड़ती है। यदि पात्र सजीव, स्वाभाविक तथा वास्तविक जीवन के दुख सुख झेलने वाले हैं तो उनका तादात्म्य पाठकों के साथ सहज ही हो जाता है। कहानी में पात्रों की संख्या भी सीमित होनी चाहिए। कहानी में लेखक की दृष्टि प्रमुख पात्र के चरित्र पर अधिक रहती है, इसलिए अन्य पात्रों के चरित्र का विकास मुख्य पात्र के सहारे ही होना चाहिए।
तीसरा कहानी का तत्व आता है संवाद या कथोपकथन। कहानी में पात्रों के वार्तालाप संवाद कहलाते हैं। ये संवाद कहानी के पात्रों को सजीव तो बनाते ही हैं, साथ ही वर्णनात्मकता की एकरसता को तोड़ कहानी को प्रभावशाली बनाते हैं। कहानी में संवाद कथानक को गति प्रदान करते हैं, पात्रों का चरित्र चित्रण करते हैं, कहानी को स्वाभाविकता प्रदान करते हैं, कहानी का उद्देश्य स्पष्ट करते हैं। इन सब कार्यों का संपादन संवादों से तभी हो सकता है जब कहानी के संवाद पात्र, परिस्थिति एवं घटना के अनुकूल हों, संक्षिप्त एवं व्यंग्यपूर्ण हों, कथानक को प्रवहमान बनाने में समर्थ हों, चरित्रों को उभारने वाले हों तथा सरल एवं स्पष्ट हों। इसलिए संवाद या कथा कथोपकथन कहानी का एक प्रमुख एवं आवश्यक तत्व माना गया है। चौथा तत्व आता है देश, काल एवं वातावरण। वातावरण का अर्थ है उन सभी परिस्थितियों का चित्रण करना जिनमें कहानी की घटनाएँ घटित हो रही हैं तथा जिनमें कहानी के पात्र सांस ले रहे हैं। पात्र और उनके चारों ओर पदार्थों का संबंध बहुत गहन होता है। उनका चित्रण न केवल पात्र की मानसिक स्थिति को उद्घाटित करने में सहायक होता है, प्रत्युत सही वातावरण किसी भी कहानी को विश्वसनीय भी बनाता है। शास्त्रीय दृष्टि से वातावरण के सामान्यतः तीन पक्ष माने गए हैं। पहला, जो हमारी इंद्रियों को प्रभावित कर उद्दीप्त करता है। दूसरा, जो हमारी सौंदर्यानुभूति की वृत्ति को परितृप्त करता है। और तीसरा, जो हमारी सच्ची सहानुभूति की वृत्ति को जागृत करता है।
प्रथम प्रकार के वातावरण को पश्चिमी विद्वानों ने लोकल कलर कहा है, मगर इनमें सबसे महत्वपूर्ण तीसरा प्रकार है, जिसमें वास्तविक जगत का वातावरण आता है। आधुनिक कहानीकार कहानी में पूरे सामाजिक परिवेश को उभारना आवश्यक मानते हैं, क्योंकि पात्र और परिवेश परस्पर अविभाज्य रूप से जुड़े हैं। पांचवा तत्व आता है भाषा शैली। कहानी में इस तत्व का संबंध कहानी के कथ्य के प्रभावशाली संप्रेषण से है। कहानीकार की सफलता इसी में है कि कहानी को इस प्रकार प्रस्तुत किया जाए कि पाठक पर उसका अपेक्षित प्रभाव पड़े। इसके लिए आवश्यक है कि कहानी की भाषा सरल, स्पष्ट, प्रभावमयी तथा पात्रानुकूल हो। जब हम कहानी को वास्तविक जीवन से जोड़ते हैं तो कहानी की भाषा वास्तविक जीवन में बोली जाने वाली भाषा के निकट होनी चाहिए। यह तभी संभव है जब कहानीकार भाषा के कृत्रिम रूप की अपेक्षा सहज रूप को स्वीकार करेगा। इस प्रकार भाषा शैली कहानी का एक अभिन्न तत्व अभिन्न तत्व माना जाता है। जहाँ तक शैली का संबंध है, उसमें सजीवता, रोचकता, संकेतात्मकता तथा प्रभावात्मकता आदि का होना नितांत आवश्यक है। कहानीकार इन शैलियों में कहानी लिख सकता है, जैसे वर्णन प्रधान शैली, आत्मकथा शैली, पत्रात्मक शैली, डायरी शैली। इनमें से कहानीकार अपने कथ्य के अनुकूल एक या कई शैलियों को अपनी कहानी के लिए चुन सकता है। कहानी का अंतिम तत्व उद्देश्य। कहानी पाठक का मनोरंजन करती है, मगर कहानी का उद्देश्य मात्र मनोरंजन नहीं हो सकता। कहानी में जीवन के किसी एक पक्ष के प्रति दृष्टिकोण प्रस्तुत किया जाता है।
मगर कहानी उपदेश नहीं देती, वह तो मानव जीवन के किसी सत्य का उद्घाटन करती है। आधुनिक कहानीकार इस बात को महत्व नहीं देता कि वह कहानी के माध्यम से पाठकों की वृत्तियों का उन्नयन करे, लेकिन कहीं न कहीं वह कहानी में पाठकों को प्रभावित कर उनके संवेगों को जगाता तो है ही। यदि वह पाठक के समक्ष आज की विकट परिस्थितियों का चित्रण कर उनके प्रति पाठक को जागरूक बनाता है तो भी उसके लक्ष्य की सिद्धि हो जाती है। विद्यार्थियों, यह कहानी के जो छह तत्व होते हैं, जैसा कि हमने इन तत्वों का विश्लेषण किया, सबसे प्रथम व महत्वपूर्ण तत्व कथा वस्तु या कथानक, दूसरा पात्र या चरित्र चित्रण, तीसरा संवाद या कथोपकथन, चौथा देश काल एवं वातावरण, पांचवा भाषा शैली, छठा उद्देश्य। परीक्षा में आपसे अति लघुत्तरात्मक प्रश्न भी पूछा जा सकता है, जिसमें कहानी के कितने तत्व होते हैं उनके नाम लिखिए। तो आपको उसमें लिखना होगा कि कहानी के छह तत्व होते हैं, जिनके नाम इस प्रकार हैं: कथा वस्तु या कथानक, पात्र या चरित्र चित्रण, संवाद या कथोपकथन, देश काल वातावरण, भाषा शैली, उद्देश्य। इन छह तत्वों के आधार पर हम किसी भी कहानी का मूल्यांकन कर सकते हैं। प्राय सभी कहानीकार एवं रचनाकार इन सभी छह तत्वों का समावेश करते हुए अपनी रचना को सजीव बनाते हैं। कहानीकार के द्वारा जो प्रमुख समस्या उस कहानी के माध्यम से उठाई जाती है, उस समस्या को पाठक किस प्रकार से अंगीकार करते हैं, उस समस्या के प्रति सचेत होते हैं, सजग होते हैं, यह कहानीकार के रचना विधान की सार्थकता पर निर्भर करता है। इसलिए मुख्य रूप से कहानी में इन छह तत्वों का होना आवश्यक है। यदि इन तत्वों का समावेश कहानी में नहीं होगा तो वह कहानी अपने वास्तविक उद्देश्य को प्राप्त नहीं कर सकती, पाठकों के हृदय को नहीं झकझोर सकती, सामाजिक चेतना नहीं ला सकती। इसलिए इन सभी तत्वों का होना नितांत आवश्यक होता है एक कहानी में, वही कहानी सफल कही जा सकती है। आज का व्याख्यान यहीं पर समाप्त होता है। अगला व्याख्यान अगले वीडियो में प्रसारित किया जाएगा।